नमस्कार बहर स्वगत है आप आप देख रहे हैं Grand Drama सनमार्ग हमारे यहां हमारे घर का वास्टू का सबका महत्व है हम जहां भी रहते हैं चाहे हम किराई के घर पे हो या फिर अपने ही घर में हो लेकिन घर के मुख्य दर्वाजे को सजाना हम नहीं भूलते तो मुख्य दर्वाजे को हमेशा ही सज्जा के साथ रखना आप सबसे जो खुबसूरत दर्वाजा होता है आपके घर का वो आपके घर का मेंडोर होता है तो मुख्य दर्वाजे के पास कुछ चीजें आपके जीवन में सुपता बढ़ाती है और कुछ चीजे का बंदनवार या फिर असोग के पत्तों का बंदनवार जरूर लगाईए हमेशा ही सजाकर रखे तोरं जिसे कहते हैं उसी को बंदनवार कहते हैं तो इस तरह से आप लगा के रखेंगे तो घर में नकात्मक उड़जा प्रवेशी नहीं करेगी घर के मुखे दरवाजे को हम प्रवेशा ही साफ सुथरा सफाई करते रहें और यह नहीं की पेंट बहुत इन से नहीं किये हैं उड़ा उड़ा सा है नहीं एकदम सलीके से रखें और संभवो तो दोनों तरफ स्वस्तिक का निसान बनाईए घर के दरवाजे के देखिए मा लक्षमी उस घर में ही रहती है जहां कोई कमी नहीं है यानि आपके घर के सकायत्मक उर्जा को बढ़ाता है आप भले ही बहुत सारे नियम का पालन करते हैं लेकिन हर समय घर में कलह कलेश होगा तो लक्षमी आएगी ही नहीं आज हम आपको मा लक्षमी को मनाने के बाते भी बताएंगे और क्या कुछ ऐसा है जो आपको घर में लक्षमी आपके नहीं आती ऐसी बाते भी सबसे पहली बात तो घर के मुख्य दरवाजे पर पानी से भरा हुआ एक बरतन जरूर रखें संबबो तो गुलाब की पंखुरी डालकर रखें और यह बरतन आप रखेंगे अपने घर से पाहर निकलने के समय घर के ठीक अंदर मुख्य दरवाजे के दाहिने साइट यह आपके सुरक्षा कबच है आपके लिए घर में सकात्मक उड़ जाएं आएंगी आप सभी सुरक्षित बने रहेंगे भूल कर भी मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ से गनेज जी की तस्वीर मत लगाई और जब अंदर में पीठ होगा तो दर्यता आपके घर में इसलिए ऐसी गलती ना करें अगर पहले से ऐसा कुछ है तो आप अंदर से भी एक गनेज जी की तस्वीर ठीक वहीं पर लगा दें कि दोनों का पीठ एक जगा चिपक जाएं तो ऐसा करने से निगेटिब जो दोस आते हैं स्वस्तिक का निसान ओम का निसान मुख्य दरवाजे के ठीक ऊपर चोखट में बीचो बीच आप बनाते हैं बाहर की तरफ से तो जो भी बैक्ति आपके घर में आएगा एक तो उसकी निगेटिव इनर्जी बाहर ही रह जाएगी और अगर उसके आँखों में कोई की गलत चीजे हैं तो वो भी इस दोस को समाप्त कर देता है यह चावल हल्दी हमेशा ही वास्तु को ठीक करने करके ही रखना चाहिए और इसके लिए तमाम प्रयत्न भी किये जाते हैं आज हम आपको क्या नहीं रखना चाहिए अब हम यह जानते हैं अभी तक हमने सिर्फ यह आपको सिंपल सब्दों में बताया क्या अच्छा होता है एक और बात सनी बार और रवी बार के दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर जाडू लगाने के पहले पानी डाल दिया करें यानि आप एक मग एक बाल्टी कोई भी हो पहले पानी डाले और फिर जाडू जाएगा आपके घर के मुख्य दरवाजे पर पाइदान जरूर होना चाहिए जिसमें पैर पोस्ते हैं डियरेक्ट कभी भी कहीं से घर में परवेश ना करें नहीं तो आपके पैरों में जो निगेटिव इनरजी है वो भी आपके साथ अंदर आ जाएंगे पहले के जमाने जूता चपल रखिए लेकिन कहीं साइड की तरफ एकदम से सामने में मत रखिए यह भी वास्तुदोस को बढ़ाता है जूता चपल हमेशा करीने से रखें जोड़े की संख्या में यानि को एक जूता यहां है एक उधर से है एक उल्टा है एक सीधा है एक पे एक चड़ा ह हुआ है यह भी वास्तुदोस बढ़ाता है घर के में दरवाजे पर काटे वाले पौधे या दूद वाले पौधे मत लगाईएगा जिस भी पौधे को तोड़ने से उसके पत्ते से उसके तने से दूद निकलता है ऐसा पौधा अपने घर के मुख्य दरवाजे पर मत लग गया है एक दम ठूटा सा दिखता है उसमें पत्ते नहीं है पुस्प नहीं है बंजर सा दिख रहा है वैसे घर ऐसे जगह में कभी नहीं बनाना चाहिए जो इलाका ही बंजर हो जब भी रहें समाज में रहें समाज में रहें तो सुख दुख में हर कोई साथ देगा आपका कह आपके घर के आसपास बड़े पेर हैं जिसकी चाया आपके घर पर पड़ती है तो ऐसे पेड़ों के आप डाल कटबा दें कि चाया आपके घर पर ना पड़े क्योंकि ये सबसे बड़ा वास्तु दोस होता है आपका बरकत ही नहीं होने देगा घर के आसपास आपके घर के प कोई फलदार ब्रिक्ष है जैसे आम का पेड़ है उसे हटा दें क्योंकि आपके घर में जो बच्चे वो तरक्की ही नहीं कर पाएंगे अगर आपके घर में आम के पेड़ है तो कभी कभी क्या होता है दिवाल की किनारे चट पर पीपल के पेड़ उगाते हैं जितनी जल्दी हो सके हटाएं नहीं तो घर आई लक्षमी वापस चली जाएगी और घर में राहु के तू सनी का वास हो जाएगा फिर तो परिसानिया बढ़ जाएगी तो पीपल का पौधा वैसे भी घर में अच्छा नहीं होता आप हटाईए कहीं भी हटा कर सार्वजनिकस्थान पे लगा दे बेल का पौधा लगाने से नियमित रूप से दर्सन करने से एक बिलपत रोज लक्षमी मा को और पीत करने से धन की कमी लाइफ टाइम नहीं होती यह उपाय आप कीजिए बेल का पौधा जरूर लगाईए और अगर आपके घर में लोग बिमार रहते हैं बार बा हमार यहां दूर हो जाएगी आप सभी स्वास्त रहेंगे अनार भी खाने को मिलेगा और स्वास्त भी अच्छा अब इससे अच्छा और क्या हो सकता है तो छोटा सा उपाय तो है पर है बड़े कामकार रोज साम में अपने घर के तुलसी के नीचे एक घी का दिया जरूर जलाएं ओम रभीवार के दिन लेकिन नहीं जलाईएगा ओम नमो भगवते वासु देवाय मंतर का जब करें साम के समय अगर इस मंतर का जब 11 बार भी कर लेते हैं तो बहुत सारे संकट यूही दूर हो जाते हैं और यह दीपक जो जलाईएगा तुलसी के नीचे आप जला चाहिए वैसे तो तुलसी एकादसी, दुआदसी, मवस्या और गरहन के दिनों में नहीं तोड़ना चाहिए नहीं नाखुन से तोड़ना चाहिए ध्यान रखिएगा और कुछ नियूमों का पालन करके मालक्ष्मी को आप बना सकते हैं आज हमने आपके साथ बहुत सारी ज शर्थ Alors चाहिए हमने आपके भीत कुछ उपमत में तोड़ना चाहिए दोड़ना भीत का ल van में। झाल झाल